हाय फ्रेंड्स, मैं गुंजन, मैं आपका स्वागत करती हूँ भाग्यलक्ष्मी अन्नपूर्णा किचन में। आज हम बनाएंगे कोफ्ते, लौकी के टेस्टी कोफ्ते बनाएंगे। तो आप इस तरीके से ज़रूर एक बार बनाएं, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाले, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनते हैं ये। तो आप ज़रूर ट्राई करना एक बार, पार्टी हो या ऐसे ही अपने घर में खाने के लिए और किसी को इनवाइट करो तो बना के, कोई गेस्ट आ गए हो तो झटपट इस तरीके से बना के ज़रूर खिलाना एक बार कोफ्ते। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस है और हेल्दी भी होती है। बच्चे अगर नहीं लौकी खाते हो वो भी खा लेंगे बहुत ही टेस्ट से। तो आप ज़रूर इस तरीके से एक बार बनाना। तो हमने लौकी ले लिया है और बिल्कुल ताज़ी हमारे गाछ की लौकी है, तो हमने इसको छील लिया है इस तरीके से, बिल्कुल खिज्जी ले जिसमें बीज ना हो एक भी, वैसा लौकी ले और इसको आसानी से छील के अच्छे से धो ले और छील के आपके पास जैसी भी लौकी हो आप ले लो और इसे अच्छे से धो लो और बढ़िया से इसको पूरे छिलके उतार देंगे। और इसको अच्छे से हम धो लेंगे।
तो हमने इसको अच्छे से धो लिया है और इसको अब हम घस ले रहे हैं कद्दूकस से।
तो इस तरीके से पतले कर ले रहे हैं और कद्दूकस के मोटे साइड से हम इसको अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो सभी को हम इस तरीके से कद्दूकस कर लेते हैं बिल्कुल इजीली। तो आप भी कर लें, फिर कद्दूकस करके हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए, तो हमारा सारा ये कद्दूकस हो चुका है। तो बिल्कुल अच्छे से हमने इसको कद्दूकस कर लिया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे जिससे ये काला ना पड़े। इसको नमक डाल के थोड़ी देर तक के लिए हम साइड में रख देंगे जिससे इसका काला ना हो ये और अच्छे से इसे रहे। तो इसमें जो मोटे टुकड़े होंगे उसको हम हटा देंगे। तो कभी-कभी कद्दूकस करते हुए मोटे टुकड़े रह जाते हैं बीच के, तो इसको हम हटा देंगे या फिर इसको महीन महीन काट लेंगे चाकू की सहायता से। तो हमने इसको काट लिया है अच्छे से चाकू की सहायता से और इसको साइड में रख दे रहे हैं। पानी तब तक इसका जो भी होगा निकलेगा, तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो हमने मसाले की तैयारी में अदरक, लहसुन, मिर्च और प्याज ले लिया है और ये धनिया है और ये हमने महीन प्याज काटा है उसके पकौड़े बनाने के लिए। तो इसमें हमने लहसुन डाल दिया मिक्सर जार में, सभी चीज़ डाल के अब इसके पेस्ट बना लेंगे बिल्कुल। तो हमने इसको पेस्ट बना लेना है और इसका अब हम लौकी ले लेते हैं और लौकी का अच्छे से हाथ से दाब दाब के पानी निचोड़ लेंगे, या फिर आपके पास सूतरे हो तो सूती कपड़ों से भी निचोड़ लेते ले सकते हो आप, लेकिन हाथ से भी बहुत अच्छे से निकल जाते हैं सारे पानी। तो हम इस तरीके से हाथ से दबा दबा के सारे पानी को निकाल लेंगे बिल्कुल अच्छे से। तो आप कॉटन के कपड़े ले सकते हो, उससे निकाल सकते हो आप इस तरीके से गार के सारे पानी को।
तो देखिए इसी तरीके से हम सारे निकाल के, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट में ज़रूर लिख के बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा, और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलना। ऑल बटन पे भी ज़रूर दबाना जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो देखिए हमने सारे को इस तरीके से हमने पानी निकाल लिया है और इसे रख दिया है थाली में। और अब इसमें हम प्याज का बारीक कटी हुई और बारीक कटी हुई मिर्च डाल देंगे और इसमें हम बारीक कटी हुई धनिया भी ऐड कर देंगे। तो थोड़ा सा धनिया हम अभी ऐड कर दे रहे हैं और थोड़ा सा ग्रेवी में डालेंगे। तो इसको साइड में रख दे रहे हैं प्लेट को। तो अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करते हैं। तो एक एक करके हम इसमें अब सूखे मसाले को ऐड करेंगे। तो पहले हम इसमें बेसन डाल दे रहे हैं। तो बेसन हम अपने अंदाजे से डालेंगे, आप जितने लौकी ले रहे हो उस अंदाजे से बेसन डालो। बेसन कम ही डालो, ज़्यादा बेसन नहीं डालना होता है इसमें, जिससे बाइंडिंग सिर्फ हो जाए उतना ही बेसन डालें, नहीं तो बेसन बेसन लगता है तो अच्छे नहीं लगते। तो अब हम इसमें मसाले डाल दिए। मसाले में हमने धनिया ले लिया आधी चम्मच, मतलब एक चौथाई चम्मच धनिया, एक चौथाई चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच ही हल्दी और एक चौथाई चम्मच मिर्च पाउडर डाल दिया है। और इसमें अब हम थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर भी डाल दिए हैं। तो आप अजवाइन भी डालेंगे हम। तो इसमें थोड़ी सी सब्जी मसाले हमने डाल दिए हैं। तो देखिए अब इस सभी को हम अजवाइन डाल दे रहे हैं और इस सभी को अच्छे से मिला देंगे, मिक्स कर देंगे। हाथों से, हाथों के सहायता से अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं सभी को। तो इस तरीके से हमने सभी को मिक्स कर लिया है, बहुत अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। तो इस तरीके से गोल गोल बना देंगे इसका हम और इसको अच्छे से अब तलेंगे। तो चलिए चलते हैं, तेल चढ़ा देंगे हम तलने के लिए। तो देख सकते हो इस तरीके से सारे मिक्स हो चुके हैं और इसे साइड में रख दे रहे हैं। नमक अभी हमने नहीं डाला है, नमक हम बाद में डालेंगे, जब हम इसको तलेंगे तब नमक डालेंगे। तो हमने कढ़ाई में तेल ले लिया और तेल को बहुत अच्छे से गर्म होने देंगे। तो हमने रिफाइंड तेल लिया है, आप चाहें तो कोई भी तेल यूज कर सकते हो, तेल की आप चीज़ जो भी चाहो सो तेल आप यूज कर सकते हो। तो देखिए मेरा तेल गर्म हो चुका है, तो हम उस तरीके से नमक डाल दिए थे। हम अब इसी समय नमक डाल देंगे उसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने सॉरी दिखाना भूल गया नमक डालते हुए, तो आप नमक ज़रूर डाल लें और इस तरीके से गोल गोल बना के इसमें डाल दें।
तो इस तरीके से डाल दिए हैं हमने इसमें और इसको अच्छे से लाल होने तक फ्राई कर लेंगे बहुत अच्छे से। तो उलट पुलट के हम इसको देखिए लाल कर लिए हैं और इसको अब हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से और भी कोफ्ते तल लेंगे। तो ये भीतर तक बहुत अच्छे से पक चुका है। आप चाहे तो इसको इस तरीके से भी स्नैक्स के रूप में भी खा सकते हो या फिर आप इसको बना सकते हो, सब्जी ग्रेवी भी डाल सकते हो या स्नैक्स के रूप में भी बना सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना अपने घर में इस तरीके से। अगर और भी कुछ आप वीडियो चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर लिख के बताना, हम सरल तरीके से ज़रूर बताएंगे। तो आप कमेंट में ज़रूर लिखना। तो इसी तरीके से हम सभी को तल लेते हैं। और चलिए हो गया हमारा सारा तैयार तल के। तो आप देख सकते हो इस तरीके से। तो हमने तेल डाल दिया है, तेल कम कर दिया था और इसमें तेल डाल दिया है और इसी में तेज़पत्ता भी डाल दिया है, मिर्ची तोड़ के डाल दिए हमने और इसमें हम पचफोरन डाल दिए हैं। तो इस सब चटक जाएंगे सभी। फिर हमने जो मसाले तैयार करके रखे थे वो इसमें डालेंगे। तो हमारा ये मसाला चटक चुका है। तो हमने जो पेस्ट बना के रखा था अदरक लहसुन और प्याज वाली, वो इसमें ऐड कर देंगे। अब अब इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं। तो सूखे मसाले में हमने आधी चम्मच मिर्च पाउडर डाली है, आधी चम्मच हल्दी डाल दिया और इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं थोड़ी देर तक। मिर्च और हल्दी जब फ्राई हो जाएंगे तब फिर हम और भी मसाले ऐड करेंगे इसके अंदर। तो ये फ्राई हो चुका था, हमने एक चम्मच धनिया डाल दिया है और एक चम्मच ही जीरा पाउडर डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मिर्च हमने फिर से डाला है, तो आप अपने टेस्ट के अनुसार मिर्च डालें। हमको कम लगा था तो हम और डाल दिए ऊपर से, तो आप अपने अनुसार मिर्च डाल सकते हो। तो मसाले को अच्छे से मिला लिया और नमक टेस्ट के अनुसार डालें, नमक अपने स्वाद के अनुसार नमक डालें।
तो इसको अच्छे से हमने फ्राई कर लिया मसाले को, आप देख सकते हो तेल भी हमारा छूटने लगा है। तो अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे और टमाटर डाल के भी इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। टमाटर गलने तक इसको बहुत अच्छे से फ्राई करेंगे। तो देखिए हमारा टमाटर गल चुका है बहुत अच्छे से। तो अब हम इसमें एक चम्मच भर कस्तूरी मेथी डाल देंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। तो इसको हम बहुत अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो मसाला हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है और ये इसमें तेल भी छोड़ दिया है बहुत अच्छे से। तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो हमारे कोफ्ते वाले पानी है ये, थाली हमने धो के रखा था वो डाल दिए हैं इसमें, जिससे ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी। और इसमें अब हम सब्जी मसाले डाल दिए हैं एक चम्मच। अब इसमें और भी पानी लगेगा तो और भी पानी हम डाल देंगे और गरम मसाले ऐड कर दिए हैं थोड़ी सी। और इसको अच्छे से ढक के उबाल आने देंगे बहुत अच्छे से। इसमें और भी पानी लगेगा तो हम और भी पानी ऐड कर दे रहे हैं। तो हमने अपने पानी ऐड कर दिया। आप अपने अंदाजे से ग्रेवी बनाएं, आप जिसके साथ खाने चाह रहे हो उस तरीके से बनाएं, गाढ़ी या पतली। तो थोड़ी पतली हम ग्रेवी बना रहे हैं, चावल के साथ हम खाएंगे इसलिए तो हमने डाल दिया है। और इसमें अब धनिया पत्ता हमने जो बचा के रखा था वो भी ऐड कर दिया है। अब इसके को हम ढक के उबाल आने देंगे बहुत अच्छे से। तो इसलिए उबल चुका है तो हम इसमें अब कोफ्ते ऐड कर देंगे। तो हमारे सारे कोफ्ते भी फ्राई हो चुके हैं, तो आप देख सकते हो। तो ये उबाल चुका है बहुत अच्छे से। तो अब इसके अंदर हम कोफ्ते एक एक करके सारे ऐड कर देंगे। तो हमने इसमें सारे कोफ्ते को ऐड कर दिया है एक एक करके, आप देख सकते हो। और इसे थोड़ी देर तक उबलने देंगे और फिर गैस को फ्लेम को बंद कर देंगे। और इसको अब किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हो, पूरी पराठे, चावल जिसके साथ खाना चाहो उसके साथ सर्व करो। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनती है। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से अपने घर में ट्राई करना। अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना और फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर एक बार बना के खिलाना। Thank you for watching video.